पावर देने की ताकत जनता के पास होती है। हम जनता के बीच अनुराग भदौरिया की ओर से ये दावा किया जा रहा है, लेकिन ताकत वास्तव में किसके पास जाएगी ये अपने आप में बड़ा सवाल बना हुआ है। विजय जी, सबसे पहले आपका रुख करते हुए बहन मायावती को हम सब सुन रहे थे, चार बार की वो सीएम रही, हालाँकि इस बार उनका चुनावी मैदान में उतना सक्रिय नहीं रहना बहुत बड़ा मुद्दा भी बना था। वो कितनी वोट जीत पाएँगी वो महत्वपूर्ण है, लेकिन उसके पहले गृह मंत्री अमित शाह की ओर से एक इंटरव्यू में जब ये कहा जाता है कि मुसलमान भी बड़ी तादाद में उनके साथ जुड़ेगा, वो सक्रिय नहीं हुई उसके बावजूद भी बड़ी तादाद में जाटव वोटर, तो गृह मंत्री का बहन मायावती को लेकर इस तरह का बयान देना, इसके सियासी संदेश मकसद क्या समझे जाएँ?
देखिए, मायावती जी अभी वोट डालने के बाद जो बातें कह रही हैं, ये ठीक वही लाइन है जो बीजेपी की तरफ से कही जाती है।
हाँ।
मुजफ्फरनगर का दंगा, समाजवादी पार्टी सरकार में गुंडे हावी रहते हैं और वो सारे इश्यूज ये भी उठाती हैं और उसी पैटर्न पे उठा रही हैं। जो पार्टी 2019 में सपा के साथ चुनाव लड़ती है, वो पार्टी आज ठीक उसी लाइन पे अटैक कर रही है जिस लाइन पे बीजेपी अटैक कर रही है। मायावती अपने वोटरों को एक संदेश देने की कोशिश कर रही हैं। आ, उनके ठीक वही कैंडिडेट अच्छे लड़ चुनाव लड़ रहे हैं जो जिन्होंने टिकट ली है किसी भी तरीके से, और पार्टी ने जिन लोगों को टिकट दिया होगा, मुझे लगता है कि शायद वहां उतनी अच्छी फाइट नहीं है, लेकिन कुछ सीटों पर जरूर बीएसपी फाइट में है।
शरद जी, चूँकि बड़ी तादाद में दलित वोटर्स भी हैं, मुसलमान क्या बटेगा या फिर एक मुश्त वोट करेगा, बार बार इसको लेकर बहुत ज्यादा चर्चा रहती है। लेकिन चूँकि सुबह सुबह मायावती जी घर से बाहर निकली वोटिंग के लिए, तो सबसे पहले उन्हीं की बात करते हुए मायावती को मौजूदा राजनीति में आप कहाँ आते हैं, क्योंकि बार बार कहा जा रहा है कि चुनाव तो सिर्फ दो पार्टियों के बीच में हो रहा है।
देखिए, जिस तरह मायावती शुरू से, जब से चुनाव की प्रक्रिया भी शुरू नहीं हुई थी, तब से मायावती जितनी पिछले चार साल में मैदान से गायब रही हैं, उससे ये आंकलन हो रहा था, लगाया जा रहा था कि मायावती इस बार सीरियस प्लेयर नहीं है। वो किन कारणों से उन्होंने गिव अप कर दिया है ये कोई नहीं समझ रहा था, लेकिन आम धारणा ये थी क्योंकि सीबीआई और ईडी का शिकंजा और तलवार उनके ऊपर लटकी रहती है, क्योंकि तमाम डिस्प्रोपोर्शनेट एसेट के केसेस चल रहे हैं उनके और उनके परिवार के खिलाफ, इसलिए उन वो डर के मारे जो हैं वो ये माना जा रहा था कि वो अलग हैं।